नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल के एकदम लेटेस्ट वीडियो में। और दोस्तों, बड़ी खबर BreakingNews Update निकल कर आ रही है उत्तरकाशी से, जहां पर 41 मजदूर पिछले 10 से भी ज़्यादा दिनों से एक टनल में फंसे हुए हैं। उनको निकालने का काम लगातार जारी है, लेकिन फिर भी वह उसे नहीं निकाल पा रहे हैं। दोस्तों, बड़ी खबर है कि उत्तरकाशी से जल्द मिलेगी खुशखबरी। रेस्क्यू ऑपरेशन अंतिम चरण में अगले कुछ घंटे होंगे बेहद अहम। इसके अलावा दोस्तों, बड़ी अपडेट यह भी है कि उत्तरकाशी में जो ऑगर मशीन है उसके रास्ते में स्टील पाइप आ गया है, उसे काट कर बाहर निकाला जा रहा है। अभी भी मजदूर वहां से 15 मीटर खुदाई के बाद मिलेंगे, यानी कि दोस्तों ड्रिल का काम अभी रुका हुआ है और अभी जितनी ड्रिलिंग बाकी है उसकी लंबाई लगभग 15 मीटर है। दोस्तों जानते हैं पूरी डिटेल से इस खबर को कि कब तक मजदूर हमारे बाहर निकल पाएंगे, आज या कल या परसों। तो दोस्तों उत्तरकाशी के सिलक्यारा सुरंग में फंसे इकतालीस जिंदगी को बचाने की जद्दोजहद लगातार जारी है। पूरा देश इकतालीस मजदूरों के बाहर निकलने के लिए पल पल टकटकी लगाए इंतजार कर रहा है। लेकिन दोस्तों वक्त है कि बढ़ता ही जा रहा है। साइट पर मौजूद चार अधिकारियों की ओर से अलग-अलग बयान सामने आ रहे हैं। उत्तराखंड सरकार के सचिव नीरज खेरवार ने कहा है कि कुछ परेशानियां और आ गई है और N H I D C L के एम डी महमूद अहमद ने कहा है कि हमने 22 नवंबर को 45 मीटर तक पाइप इंसर्ट कर दिया था। इसके बाद एक बाधा गर्डर के तौर पर हमारे सामने आ गई, इसे गर्डर कहते हैं, इसलिए ऑगर मशीन को रोकना पड़ा। हमने एक्सपर्ट्स बुलाए हैं जिन्हें ऐसे इलाके में काम करने का अनुभव है, इसी वजह से हम गर्डर को काटने में सफल रहे। वहीं दोस्तों उन्होंने कहा है कि मैनुअल जांच करने के बाद मशीन को फिर से तैयार करना होता है, इसमें समय थोड़ा ज्यादा लग जाता है। उन्होंने बताया कि 23 नवंबर को एक हमारे सामने एक और हडल आ गया, छत में इस्तेमाल करने वाली पाइप आ गई। प्रवीण और बलविंदर ने पहले यह काम किया था, फिर उनकी टीम के कुछ और लोग सामने आ गए, फिर ऑगर मशीन की ब्लेड्स को रिपेयर किया गया। इसी बीच ऑगर मशीन का जो प्लेटफॉर्म है वो भी कमजोर हो रहा था, तो हमने उसी समय कंक्रीट का प्लेटफॉर्म तैयार किया और रॉक वेल्डिंग और ग्राउंडिंग की गई। जब नई पाइप की वेल्डिंग हो जाएगी इसके बाद पाइप पुश करेंगे। उम्मीद है कि अब कोई अड़चन ना आ जाए। उन्होंने बताया कि कल शाम चार बजे से प्लेटफॉर्म मजबूत करने का काम किया गया है। पाइप का 1.2 मीटर का हिस्सा काटना भी पड़ा है। अहमद ने बताया कि सुरंग में 45 प्लस तीन मीटर पाइप डाल दिया गया था, लेकिन पाइप का 1.2 मीटर का हिस्सा काटना पड़ा क्योंकि यह हिस्सा मुड़ गया था, इसी वजह से इसे काटा गया। जीपीआर के लिए भारत भास्कर जो पर्सन कंपनी से हैं वह 45 मीटर तक पाइप के अंदर गए। उन्होंने बताया कि अगले 4.5 मीटर तक कोई बाधा नहीं है। वेल्डिंग होने के बाद डेढ़ से दो घंटे में ऑगर मशीन फिर से शुरू कर दी जाएगी। इसके बाद अगला एक घंटा बहुत निर्णायक होगा, यानी कि दोस्तों उम्मीद की जा रही है कि आज ही सारे के सारे मजदूर बाहर आ सकते हैं। वैसे प्रधानमंत्री मोदी से लेकर उत्तराखंड के सीएम तक इसकी पूरी निगरानी कर रहे हैं। दोस्तों देश दुनिया से जुड़ी तमाम जानकारियों के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। साथ ही अगर वीडियो आपको पसंद आई तो वीडियो को लाइक भी कर लीजिए। धन्यवाद। वंदे मातरम। जय हिंद, जय भारत।